तो बिगुल बज चुका है बच्चा। NEET 2024 5 मई को होने वाला है और अब आपके पास बचे हैं कुछ चंद महीने। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। और इस चंद महीनों में आने वाला ये जो 5 मई है वो तो या तो आप उसे यादगार बनाएंगे या फिर आप उसे बर्बाद करेंगे, आप ही के हाथ में है। क्योंकि देखिए, अगर आपने सोच लिया ना, ठान लिया ना, तो आपकी जीत तय है, वो यादगार होगा। लेकिन अगर मान लेंगे तो उसे बर्बाद होने से कोई भी नहीं रोक सकता है। इस वीडियो के अंदर आज मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसी ही बातें साझा करूंगा जहां पर आपको क्या करना है अगले 7 महीनों में और क्या नहीं करना है, जिससे आप 5 मई 2024 के उस दिन को यादगार बना सके, 5 मई 2024 के उस दिन को सफल बना सके और अपने ज़िंदगी के इस पन्ने पर आप उस दिन को हमेशा हमेशा के लिए यादगार कर सकें, यानी कि neet को क्लियर कर सकें। ऐसा आपको क्या करना है, तो सबसे पहले तो यार आप डिसाइड कर लो बच्चा, यादगार बनाना चाहते हो, यू आर अ फाइटर ना, तो कमेंट करके लिख दो कि यस baba ssp, यस चीकू भैया, वी आर फाइटर और हम इसे यादगार बनाना चाहते हैं, क्योंकि आप अकेले नहीं हो, आप बिल्कुल अकेले नहीं हो। सबसे पहले तो मेरे प्यारे बच्चा बिल्कुल भी डिप्रेस ना हो, बिल्कुल भी पैनिक ना हो। यस, अनाउंसमेंट हो चुकी है, इट्स ओके, है ना, हमें परेशान नहीं होना है। ये बिल्कुल नहीं सोचना है कि यार इससे पहले सर हमारा ये बिगड़ा, Physics समझ में नहीं आ रहा, Chemistry याद नहीं हो रहा, ये नहीं हो रहा सर, मैंने मतलब मेरा बहुत सारा बैकलॉग लगा हुआ है। ये सारी चीज़ें अब भूल जाइए, इनके बारे में अगर आप ना सोचें तो ही बेहतर होगा। जानते हैं क्यों? क्योंकि ज़िंदगी में ना हमेशा आगे बढ़ने के लिए ना पीछे की चीज़ों को छोड़ना पड़ता है। ठीक उसी तरीके से अगर आप अपनी लाइफ का आज एक सांस भी ले रहे हैं, एक श्वास भी आप ले रहे हैं ना, तो आपको पिछली सांस को छोड़ना पड़ता है। बात समझ रहे हैं? बहुत बड़ी गहराई वाली बातें हैं, लेकिन अगर आप इसे समझ जाएंगे तो आपके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन आ जाएगा। तो पिछली बातों को छोड़ दीजिए। हमें यहाँ एक सांस लेने के लिए भी, जिंदा रहने के लिए भी ना पिछली सांस को छोड़ना पड़ता है। तो हम लोग कैसे हैं कि बस वही एक चीज़ पकड़ करके बैठे रहते कि मुझसे नहीं हो रहा, मुझसे नहीं हो रहा, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, इतनी सारी प्रॉब्लम्स है। साइड कर दीजिए, आज के ऊपर फोकस करिए, ठीक है। तो हमें क्या नहीं करना है, बर्बाद नहीं करना है, अपना समय बचाना है और यादगार बनाना है NEET 2024। तो अगर आप लोग तैयार हो तो चलिए शुरू करते हैं बच्चा पार्टी। बहुत इंपॉर्टेंट बात आप लोगों के लिए ये है, इस वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखिएगा, गलती मत करिएगा बीच में छोड़ने का, क्योंकि आधी अधूरी इंफॉर्मेशन जानलेवा साबित होती है। यस, तो यादगार बनाने के लिए सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि क्या आपने लक्ष्य निर्धारित करके अपनी पढ़ाई शुरू करी है।
अगर हाँ, तो क्या उस लक्ष्य के तरफ आगे बढ़ते हुए आप आसपास की परेशानियों को तो सोच नहीं रहे हैं? अगर सोच रहे हैं तो उसे सोचना बंद कर दीजिए, और कोई ऐसी चीज जो बाधा बन रही है आपके लक्ष्य के तरफ तो उसको थोड़ा सा साइड में करिए। क्योंकि अगर आपने लक्ष्य साध लिया है, आपने सोच लिया है कि NEET 2024 में आग लगाना है, मार्क्स लेकर के आना है, स्कोर साढ़े छह सौ लाना है, साढ़े छह सौ से ऊपर सात सौ तक पहुंचना है, तो आपको बाधाएं नहीं दिखनी चाहिए। परिस्थितियां खराब कैसी भी हो बच्चा, हमें आगे निकलना पड़ेगा। अरे हम क्या हैं यार, हम तो इंसान हैं। स्वयं भगवान भी जब इस पृथ्वी पर आए थे ना, तो उनके जीवन में भी संघर्ष ही चला था। भगवान श्री कृष्ण के जीवन को ही ले लीजिए ना, जेल में जन्म लिए। भगवान श्री राम को ही देख लीजिए ना, वनवास मिल गया भाई, तो हम क्या हैं। परेशानियां रहेंगी, इट्स ओके बॉस, हंसते हुए उन परेशानियों को एक्सेप्ट कर लीजिए। घर की कंडीशन खराब है, ये है वो है, ऐसी चीजें हैं, सब साइड पे। लक्ष्य क्या है? डॉक्टर बनना है। लक्ष्य क्या है? NEET 2024 को क्लियर करना है। तो बस लक्ष्य साधना इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और अगर अभी तक बिना लक्ष्य के आप पढ़ रहे थे ना, तो ऐसा नहीं कि समय जा चुका है, समय अभी भी आपके हाथ में ही है। मेरे प्यारे बच्चे, अगर आज से भी आप ठान लोगे ना तो जीत तो तय है आपका, लेकिन अगर मान लोगे ना तो हार निश्चित है, फिर बर्बाद होने से कोई नहीं रोक सकता, फिर वही होगा। ऐसे यूट्यूब पर बहुत सारे लाखों वीडियोस पड़े होंगे जो आपको बोलेंगे कि आखिरी तीन महीने में, आखिरी एक महीने में, इवन बहुत सारे ज्ञानी ऐसे भी मिलेंगे जो आपको कहेंगे कि last one month, last one day strategy to crack NEET. But I tell you one thing, आपको भी बहुत अच्छे से पता है, आप भी समझदार हो बच्चा, दैट इज नॉट पॉसिबल, है ना। क्या पॉसिबल है अभी से अपने आप को समझा लेना, क्या पॉसिबल है अभी से लक्ष्य को साध लेना, क्या पॉसिबल है अभी से अपने समय की इंपॉर्टेंस को समझना। तो सबसे पहले अपना लक्ष्य जो है वो निर्धारित कर लीजिए कि यार अगर मेरे पास सात महीने, आज भी चल रहा है सितंबर खत्म होने को आ गया है, गणपति बप्पा का आगमन आ चुका है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च एंड अप्रैल, कुल मिलाकर के सात महीने हैं। तो इन सात महीनों में अभी की आपकी जो भी स्ट्रेटजी रही है, आप किसी कोचिंग क्लास का हिस्सा हैं, मुझे पता हो सक पता हो आ, है आप कोचिंग क्लास के किसी आ, आ, कोई स्टूडेंट हो सकते हैं बाबू, या आप किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से पढ़ रहे हो, हो होंगे, या फिर आप हो सकता है सेल्फ स्टडी भी कर रहे हो। आप में से कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हो सकते हैं जो पहली अटेम्प्ट दे रहे हैं, कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो सेकंड अटेम्प्ट दे रहे हैं। आप बेहतर समझते हो अपने आप को, है ना। सबकी ओपिनियन अलग अलग हो सकती है, तो जितना ज़्यादा लोगों को सुनोगे ओपिनियंस उतनी ज़्यादा आपको परेशान करती जाएंगी। इसीलिए आप, मैं ये जो बोल रहा हूँ उसको समझिए। आप ये वीडियो को देख रहे हैं ना, यहीं पर पॉज करके ये जो सवाल पूछ रहा हूँ उसका आंसर अपने आप से पूछना, अपने दिल से पूछना, you will get the answer कि अब सात महीने बचे हुए हैं, अब तक हमारी कंडीशन क्या थी। सात महीने के अंदर मैं जो भी एग्ज़ाम दे रहा हूँ, जो भी मॉक टेस्ट वगैरह दे रहा हूँ, उसमें मेरा जो भी स्कोर आ रहा है उसके बेसिस पर मैं साढ़े छः सौ से सात सौ का टारगेट बना लेता हूँ, या मैं 600 से साढ़े छः सौ का टारगेट बना लेता हूँ। अब इससे नीचे तो आप जा नहीं सकते ना, क्योंकि इससे नीचे जाने पर फिर गवर्नमेंट सीट्स मिलना बहुत मुश्किल है। एज you know लाखों स्टूडेंट्स हैं, भीड़ बहुत ज़बरदस्त है बच्चा, और उन लाखों स्टूडेंट्स में से कुछ ही चंद स्टूडेंट्स को मिलने वाला है, राइट। तो अब क्या भाग जाएं, छोड़ दें ये सब? नहीं, अगर लक्ष्य है तो बढ़िए आगे। और ऐसा भी नहीं कि अगर ये नहीं मिला तो जीवन समाप्त हो जाता है, है ना। आपने अटेम्प्ट दिया, सेकंड अटेम्प्ट दिया, थर्ड अटेम्प्ट दिया। खास करके ये जो लाइन है मेरे उन प्यारे लाल बाल गोपाल बच्चों के लिए है जो तीसरा चौथा अटेम्प्ट दे रहे होंगे और वो सोच रहे होंगे कि यार हम शायद हार गए हैं ज़िंदगी में। नहीं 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 बाबू, आप सबसे बड़े फाइटर हो, क्योंकि जब पूरी दुनिया ने सोचा कि तुमसे ना हो पाएगा ना, तुम फिर से खड़े हुए और तुमने मेहनत किया। ये जो आपने अटेम्प्ट मारे हैं ना, ये आपको जीवन में कहीं ना कहीं लेकर के जाएगा, क्योंकि वो जो ऊपर बैठा है ना, वो आपके लिए कुछ बहुत अच्छा सोच के रखा है। शायद उसकी मर्जी इसी में थी कि आपने सेकंड अटेम्प्ट दिया, थर्ड अटेम्प्ट दिया, उससे कुछ आप बन के ही निकलेंगे। इसलिए जो होता है अच्छे के लिए होता है, परिस्थितियों को स्वीकार करना सीखिए। तो अब आप सात महीने में अपना एक लक्ष्य निर्धारित कर लो और फिर उस लक्ष्य की तरफ आगे बढ़ना, पीछे नहीं हटना है, पीछे बिल्कुल नहीं हटना है। जो आपके साथ हुआ है सब कुछ भूल जाइए, बस आगे की तरफ चलना शुरू करिए। क्लियर बच्चा? तो हमें सबसे पहले क्या करना है, लक्ष्य निर्धारित कर लेना है, क्योंकि अब सात महीने बचे हुए हैं। बिना लक्ष्य के हमें ऐसे ही आंखें बंद करके नहीं चलना है। आंखें बंद करके चलने का मतलब वही हुआ कि हम हाईवे पर दौड़ रहे हैं, तो क्या होगा, एक्सीडेंट ही होगा ना। तो लक्ष्य पहले निर्धारित कर लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब जो मैं आपके सामने रख रहा हूं पॉइंट, उस पॉइंट को समझिए। टाइमलाइन फिक्स्ड शेड्यूल, इतने बजे उठना है तो भाई इतने बजे उठना है, इतने बजे खाना खाना है तो इतने बजे खाना है, इतने समय से इतने समय तक मुझे Physics पढ़ना है तो मुझे पढ़ना है, इतने समय से इतने समय तक मुझे Chemistry करनी है तो मुझे करना है, इतने समय से इतने समय तक मुझे मेडिटेशन करना है तो करना है। जिस व्यक्ति के जीवन में या जिस भी छात्र या जिस भी विद्यार्थी के जीवन में फिक्स्ड शेड्यूल रूटीन नहीं है, आप जीवन के किसी भी मुकाम को हासिल नहीं कर सकते। मैं आपको अपनी बात बता रहा हूँ, पिछले कई दिनों से मैं श्रीमद् भगवद गीता पढ़ना शुरू किया हूँ बच्चा, और कुछ जो है अध्यात्म की तरफ मैंने रुचि रखी है। शिव तांडव आप कह दीजिए पूरा याद किया मैंने, उसके बाद फिर मैंने आदित्य हृदय स्त्रोतम याद किया, फिर मैंने पंचाक्षर मंत्र याद किए। ये ये सब जो मैं पढ़ रहा हूँ ना, वो मैं अपने ऑफलाइन के स्टूडेंट्स के साथ भी ये चीज़ साझा करता हूँ और हमेशा बताता हूँ कि हमारा जो कल्चर रहा है, हमारा जो भारतीय संस्कृति रहा है, वो बहुत बहुत अलग लेवल का था यार। लेकिन आज हम सब जिस माहौल में जी रहे हैं ना, शायद वो माहौल ऐसा हो गया कि हम छोटी छोटी बात में डिप्रेस हो जा रहे हैं, हम छोटे छोटे चीज़ों में परेशान हो जा रहे हैं, क्योंकि हमने लाइफस्टाइल ही ख़राब कर रखी है। तो लक्ष्य निर्धारित करने के बाद आप अपना फिक्स्ड शेड्यूल फिक्स कर लीजिए बच्चा, कि मुझे इतने समय से इतने समय तक पढ़ना जाना है, सेल्फ स्टडी करनी है, ये मेरे कोचिंग का टाइम है तो मुझे जाना है, इन सब चीज़ों में नहीं पढ़ना है, गर्लफ्रेंडा बॉयफ्रेंडा, वो सब सब जीवन में अपने आप जब होना होगा मिल जाएगा यार, है ना। ये सब टाइम पास है। जब आप धीरे धीरे अपने एज में आगे बढ़ेंगे ना, यू विल रियलाइज कि जो समय आप ये सब फालतू में निकाल रहे थे ना, उसका कोई मतलब नहीं है। थोड़े कड़वे वाक्य बोलता जरूर हूँ, लेकिन बहुत दिल से बोलता हूँ।
राइट। तो फिक्स शेड्यूल आप बना लीजिए, क्योंकि you have only seven month. और अगर आपको मान लीजिए कि टाइम टेबल बनाने में दिक्कत आ रही है सेल्फ स्टडी के लिए कि कौन सा चैप्टर कब खत्म करना है, तो मैं आपको बता रहा हूं बच्चा, हमने ऑलरेडी इस पर एक वीडियो बनाया था, लेकिन वो वीडियो मैंने जून में बनाया था। I am not like that kind of educator जो लगातार हर बार हर तीसरे चौथे दिन टाइम टेबल बनाया। मुझे बहुत तकलीफ होती है कि क्या है भाई, इससे अच्छा पढ़ा दूँ ना मैं, भले ही कितने स्टूडेंट देखें, लेकिन कुछ लोगों को देखता हूँ हर सातवें दिन पर नया टाइम टेबल बनाते हैं, ठीक है। तो मेरा दिल, मेरा आत्मा वैसा नहीं है, मेरे को है कि मैं पढ़ा दूँ। मैं बहुत कम ऐसे वीडियोज़ बनाता हूँ, लेकिन वो वीडियो जो मैंने बनाया है जून में, उसका मैं यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल देता हूँ, कमेंट में भी पिन कर देता हूँ। अब मैं आपको बताता हूँ, वो जो जून में मैंने टाइम टेबल बनाया ना बच्चा, वो जून से लेकर के दिसंबर तक सिलेबस खत्म करने वाला टाइम टेबल है, जिसके अंदर आपका हर एक चैप्टर कितने महीने में खत्म करना चाहिए, हर हफ्ते में कितना पढ़ना चाहिए, Physics का, Chemistry का, जूलॉजी का, बॉटनी का, वो पूरा डे वाइज प्लानिंग है। अगर आप उसे डाउनलोड करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं क्या करूंगा, वो वीडियो आप देखोगे ना तो उसमें मैंने TELEGRAM का लिंक दिया है, वहां से आप डाउनलोड कर लेना। अब होगा ये कि ये चल रहा है सितंबर, तो मैंने दिसंबर तक सिलेबस खत्म करने की बात करा है ना उस वीडियो में, तो आप इसे फेब तक चला लीजिए, क्योंकि अब आप आज, आज जागे हैं। बात तो सही कह रहा हूँ ना, अब आप आज जागे हैं कि अब मुझे neet निकालना है, मुझे करना है, तो जब जागे तभी सभी रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसा थोड़ी ना है कि अगर हम इससे पहले अच्छा नहीं सोच रहे थे तो हमारे जीवन में अच्छा नहीं होगा। नहीं, भगवान जी सबके लिए है, सबको अच्छा करेंगे, राइट। तो अब हमें क्या करना है बच्चा, जागना है। तो आप वो डाउनलोड कर लीजिएगा TELEGRAM से, और वहां से आप डिसाइड कर लीजिए कि जून जुलाई अगस्त तो चला गया, तो अब मेरे को फेब तक कैसे इसको जंप मारना है या मार्च तक कैसे जंप मारना है, बट एक महीना जरूर रखना रिविजन के लिए। और अगर वो वीडियो देखने के बाद भी आपको सेटिस्फेक्शन ना आए तो मैं एक नया वीडियो बना दूंगा, आपको उसके लिए कमेंट करना होगा, बिकॉज जब आप कमेंट करते हो तो मुझे मोटिवेशन मिलता है, राइट बच्चा। तो लक्ष्य निर्धारित करिए, टाइम टेबल फिक्स रखिए कि मुझे ये चैप्टर खत्म करना है। अब मैं आपको जो बोलने जा रहा हूं उस पर बहुत ध्यान से गौर फरमाना कि सोर्स ऑफ स्टडी क्या रखें। बहुत मैटर करता है ये चीज़ कि हम कहाँ से Physics पढ़ रहे हैं, हम कहाँ से Chemistry समझ रहे हैं, हमारा जो जूलॉजी बॉटनी है वो किस तरीके से जा रहा है। 90% स्टूडेंट को मैंने देखा है बच्चा कि उनकी जूलॉजी बॉटनी स्वयं ही हो जाती है। इनफैक्ट मेरे पास भी ऑफलाइन में स्टूडेंट्स आते हैं, वो कहते हैं कि सर मेरा ये सेकंड अटेम्प्ट है, मैं, मैंने यहाँ मैं बहुत बड़े कोचिंग क्लास में था तो मैं जूलॉजी बॉटनी कर ले रहा हूँ, लेकिन मेरी Physics और Chemistry ही सबसे वीक है, नहीं समझ में आता। अगर आ भी जाता है तो थियरियाँ समझ में आ जाती, कॉन्सेप्ट समझ में आ जाता है, लेकिन फिर सही क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं हो पाती और मैं भूलते जाता हूँ। तो आप सबसे पहले <coughs> सॉरी बच्चा, आप सबसे पहले जहां से भी पढ़ रहे हैं, आपका पहला काम यह है कि आप उन पर ट्रस्ट दिखाएं, आप उनसे बात करें, अपने टीचर से बात करें, डिपार्टमेंट से बात करें, क्योंकि आप अगर किसी कोचिंग क्लास का हिस्सा या ऑनलाइन हिस्सा है तो आपने एक अमाउंट पे करा होगा। अगर वो आपसे नहीं सुन रहे हैं तो फिर गलत जा रहा है बच्चा, फिर इसमें पैनिक नहीं होना है। मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपकी जर्नी में अगर सब कुछ अच्छा जा रहा है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट अगर लग रहा है कि भैया मेरे को Physics और Chemistry की वजह से फियर आ रहा है कि मेरा शायद neet में सिलेक्शन ना हो, बिकॉज देखो ये तो आपका 360 मार्क्स का है ही 100%, लेकिन इक्वली Physics और Chemistry भी 360 मार्क्स का ही है। मैं आपको बता रहा हूँ बच्चा, जितने भी स्टूडेंट्स मुझे देख रहे हैं पिछले 4 महीने से, हमने एक सक्सेस मंत्रा बॉक्स निकाला था आज के 3 महीने पहले जून में ही। बहुत ही मिनिमम स्टूडेंट्स का बैच मैंने बना करके रखा है कि एक बैच में 50 बच्चों से ज़्यादा नहीं। दिसंबर तक सिलेबस खत्म, फिर हम पूरा का पूरा Physics Chemistry रिवाइज कराएंगे। उसी एक छोटे से अमाउंट में हमने जूलॉजी और बॉटनी का बहुत प्यारा टीचर भी रख लिया है बच्चा, जिसमें सारे बच्चे अब एक एक करके ना, एक एक बच्चों का हम डाउट का रिप्लाई करते हैं। तो अगर आप अपनी जर्नी को स्मूथ कर रहे हो, बहुत अच्छे से चला रहे हो, आपका neet आपको लग रहा है कि नहीं यार तकलीफ नहीं दे रहा, हम कर ले रहे हैं, तो बहुत बढ़िया, कंटिन्यू करिए। लेकिन अगर जरा सा भी लग रहा है कि नहीं यार ड्रिफ्ट आ रहा है, धक्का लग रहा है, नहीं समझ में आ रहा है, तकलीफ बढ़ रही है, तो रिस्क मत लो बाबू। ये मेरा सक्सेस मंत्रा बॉक्स है जिसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। मेरी गारंटी है, आप मेरा एक लेक्चर भी देखोगे ना, आपको Physics के साथ मोहब्बत हो जाएगा। सलोनी मैम आपको Chemistry के साथ मोहब्बत करा देंगी। Physics और Chemistry के ही कोर्स की प्राइस 8000 है, जिसमें जितना अभी तक कराया गया है रिकॉर्डिंग मिलेगा। द बेस्ट पार्ट इज हमने अभी ट्वेल्थ स्टार्ट नहीं किया, इलेवेंथ का ही सिलेबस चल रहा है। तो अगर आप आज ज्वाइन करोगे तो ऑसिलेशन वेव, थर्मोडायनेमिक्स चल रहा है Physics में, और मैम का जीओसी चल रहा है Chemistry में। इसके साथ आपको जूलॉजी और बॉटनी की क्लासेस भी फ्री ऑफ कॉस्ट लाइव मिल जाएंगी। सैंपल पेपर हो गया, मॉक टेस्ट जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, साथ ही साथ डीपीपी डिस्कशन की सेपरेट क्लास होती है। एंड इस कोर्स को अगर आप परचेज करना चाहते हैं ना बच्चा, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है Class24 App का, डाउनलोड करिए, neet सिलेक्ट करिए। अगर आप स्वयं करना चाहते हैं तो, तो देखिए इस तरीके का पैनल दिखाई देगा। कोर्स की प्राइस 8000 है, बट इस वीडियो को जो बच्चा देख रहा है ये कूपन कोड लगाइएगा, 2-3 दिन के लिए ही वैलिड है, तो 20% ऑफ हो जाएगा। कुछ बच्चों को सिर्फ Physics पढ़ना है तो ओनली 5000, ओनली Physics 5000 में, बट उसमें भी 20% आपको ऑफ मिलेगा। आप इन नंबर्स पर जो है कॉल डायरेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली Class24 App डाउनलोड करके भी जुड़ सकते हैं। सो बच्चा आपकी प्रॉब्लम को मैंने सॉल्व कर दिया है, आप मेरे बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। बट अगर आप जहां भी पढ़ रहे हैं उस पर ट्रस्ट दिखाइए, नहीं हो रहा है, नहीं क्लियर हो रहा है तो रिस्क मत लीजिए। मैं बताता हूं, मेरे पास ऐसे भी बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो सिर्फ Physics पढ़ने मेरे पास आते हैं, उन्हें मतलब लाखों रुपए दे तो दिए हैं लेकिन Physics समझ में नहीं आ रहा। बिकॉज Physics समझने के लिए ना जो टीचर होता है ना वो आपका भाई बन के जब आपको पढ़ाता है ना कि बेटा तू चिंता मत कर, two x is equal to ten है, तेरे को x is equal to ten by five two नहीं आ रहा ना तो मैं बताऊंगा।
अदरवाइज बच्चे को क्या होता है कि यार सौ डेढ़ सौ बच्चा बैठा हुआ है, अगर उसको छोटी चीज़ नहीं आती तो वो डर के मारे नहीं पूछता कि टीचर उसका मजाक उड़ाता है। इस वजह से फिर वो Physics का एक बहुत बड़ा फेयर बन जाता है और आप उसको क्लियर कर सकते हो मेरे बैचेस के थ्रू। ठीक है बाबू, तो आपको क्या बनाना है अगले सात महीने में, अपना लक्ष्य क्लियर करना है, फिक्स टाइम टेबल रखना है and source of study proper रखिए। आप नोट्स अच्छे से रिवाइज करिए, आपके पास जो आप जो टीचर पढ़ा रहा है उनके वीडियो लेक्चर्स आपने देखा, या जब आप ऑफलाइन जा रहे हो तो वो नोट्स आपने तैयार करे, उसको बहुत अच्छे से पढ़ा। वीकली आपका एक फिक्स प्लान होना चाहिए, तो ये चीज़ आप ध्यान रखें, है ना। ओके, इसके साथ एक और बहुत अच्छी बात मैं आप लोग के साथ साझा करूंगा। अगर आप आज गूगल पे टाइप करोगे ना, अब तो खैर चैट जीपीटी आ गया है, गूगल देवता से भी थोड़े से एक आगे बढ़ते हुए जा रहे हैं, आप उस पर आप टाइप करोगे ना how to clear the NEET in the next seven to eight month ना, तो आपको ये ज़्यादातर दिखाई देगा। इवन कोरा नाम की एक चीज़ होती है जो आपको बहुत अच्छे से पता है, जहाँ पर बहुत सारे लोग रिप्लाई करते हैं, तो वहाँ पर भी दिखाया गया, बहुत सारे टॉपर्स ने कहा है कि रिवीजन जो बच्चा कर रहा है, जो रिवीजन प्रॉपरली कर रहा है ना, उसकी जीत तय है। अच्छा, रिवीजन करने के भी दो तरीके हैं, या तो आप सिलेबस पहले पूरा खत्म कर लो फिर एक साथ रिवीजन करने जाओ। पर्सनली मेरा मानना यह है कि ये तरीके काम करेंगे कि आप पहले पूरा सिलेबस खत्म कर लो फिर रिवीजन करो, या इससे अच्छा एक तरीका है कि आप ना जितना भी आप हफ्ते भर में पढ़ रहे हो उस हफ्ते भर में आपके डेली जो फिक्स्ड शेड्यूल है, सुनिएगा बहुत ध्यान से, उसमें ना बाबू आप 30-30 मिनट एक्स्ट्रा टाइम निकालिए। जैसे Physics के लिए 30 मिनट निकाला, Chemistry के लिए 30 मिनट निकाला, जूलॉजी के लिए निकाला, बॉटनी के लिए निकाला। क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि जो हमारे पास ऑनलाइन बच्चे हैं मैं उन्हें यही गाइडेंस देता हूँ जो मैं आपको बता रहा हूँ, और वो बहुत काम किया है। अगर आप डेली का 30 मिनट पिछला पढ़ाया हुआ नहीं देखेंगे ना, नया चीज़ आप पढ़ेंगे पिछला भूलते चले जाएंगे, और ये सारे स्टूडेंट्स के साथ होता है। गलत बोल रहा हूँ तो बताइए, कमेंट कर दीजिए, सही है ना ये चीज़। तो अगर आप इसको क्लियर करना चाहते हो ना, मेक it habit कि आप ऐसा मत सोचो कि सिलेबस पूरा खत्म हो फिर हम रिवाइज करेंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा। अच्छा होगा नो डाउट, लेकिन बहुत अच्छा तब हो जाएगा जब आप डेली पढ़ रहे हैं और अपने डेली के फिक्स शेड्यूल में 30 मिनट, मैं खाली 30 मिनट इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि अगर आपने अच्छे से अपने टीचर से समझा है, कहीं से भी पढ़ रहे हो आप, जहां से भी आप पढ़ रहे हो, अगर आपने अच्छे से समझा है, hardly it will take 15 to 30 minute to revise the entire concept. For example अगर मैं फ्लूइड मैकेनिक्स आपको बहुत अच्छे से पढ़ा दूं, जो कि अभी चैनल पर भी फ्री ऑफ कॉस्ट चल रहा है, प्रचंड सीरीज में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है बच्चा, एक डेढ़ घंटे के अंदर ना मैंने पूरा चैप्टर ही बच्चों को ओवरव्यू दे दिया। एंड बच्चा वाज लाइक अरे बाप रे baba ssp, ये तो 4-5 दिन में चैप्टर खत्म होता है, हमने सिर्फ डेढ़ घंटे पूरा कॉन्सेप्ट कर लिया। वो इसलिए बच्चों क्योंकि आप उससे पहले मेरे रिकॉर्डिंग सेशंस बहुत अच्छे से देख चुके हो। अगर आप वो नहीं देखते तो फिर वो डेढ़ घंटे की क्लास बेकार हो जाती। And understand what I am saying बच्चा। इसलिए revision is very very important. And how to do revision? Every day, every day my dear बच्चा पार्टी, 30 मिनट फॉर Physics, 30 minute for Chemistry, zoology and botany, ऐसे आप करें। तो ये चीज जरूर ध्यान रखें। और मैं एक और बहुत इंटरेस्टिंग मुद्दा आपके सामने रखूंगा बच्चा, जो सोचा है और मैं आपके सामने रखूंगा, एक पैटर्न को ना फॉलो करो।
ये जो मैं आपको अभी बताने जा रहा हूँ क्या पैटर्न है जरा देखिए। आप सबसे पहले ना कॉन्सेप्ट और थियरी पढ़ रहे हैं, अगले सात महीने तक ये करके देखिएगा। मैं तो कहता हूँ सिर्फ सात दिन करके तो देखो, प्रयास करके देखो, it will change your life. Next seven day आप जब कॉन्सेप्ट और थियरी पढ़े तो आपके हिसाब से क्या है कि अगर हमने कॉन्सेप्ट और थियरी पढ़ लिया तो चैप्टर खत्म हो गया? नहीं, हर एक चैप्टर के कम से कम 200 क्वेश्चन सॉल्व करने चाहिए। इसलिए बोल रहा हूँ थर्टी मिनट का revision is very very important. यही आपके Physics और Chemistry के अंदर, यही आपके जूलॉजी और बॉटनी के अंदर, इनफैक्ट जूलॉजी बॉटनी में तो और आप कर सकते हो, है ना। तो हर एक चैप्टर का एमसीक्यू प्रैक्टिस, अगर आपने ये किया और ये नहीं किया तो ये मत सोचिए कि आपका सिलेबस खत्म है बॉस। बहुत सारे स्टूडेंट्स ये भी पूछते हैं कि सर सिलेबस कब तक खत्म हो जाना चाहिए, अब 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 जब डेट अनाउंसमेंट हो गया तो मैं तो कहता हूँ मैक्स टू मैक्स फैब, क्योंकि मार्च अप्रैल आपका पूरा होना चाहिए, दो महीना मॉक टेस्ट और रिवीजन में जाना चाहिए। अब देखिए अगर हम आंकड़ों की बात करें तो सात महीने लगभग अट्ठाईस टेस्ट आप दे सकते हो, क्योंकि चार हफ्ते होंगे, सात चौके अट्ठाईस हो गया, अट्ठाईस संडे आएगा, अट्ठाईस संडे में से कम से कम बीस टेस्ट तो आप दीजिए ही दीजिए, बिकॉज बिना टेस्ट के आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप कितना स्कोर कर रहे हैं और आपको कितनी प्रिपरेशन की और आवश्यकता है, कितने बूस्ट की आपको जरूरत है। गॉट द पॉइंट बच्चा? तो ये वो चीज़ है जो आपको ध्यान रखना है अगले सात महीने के अंदर। अब इसे यादगार बनाना है तो बस लगना पड़ेगा आज से, और अगर बर्बाद करना है तो बस सोचते रहिए, देखते रहिए बहुत सारे लोगों को, है ना। बहुत सारे लोग रोज यूट्यूब पर आएंगे, टाइम टेबल बनाएंगे, आप उनका सुनोगे, आप देखोगे थ्री लाख फोर लाख व्यूज इतने सारे हैं, इतने सारे comments, oh my god this is perfect. पर ऐसा नहीं होता है असलियत में। सोशल मीडिया, वाईटी या कुछ भी जहाँ पर जो दिखाया जाता है वैसा होता नहीं है, रियलिटी कुछ और होती है। करेक्ट बच्चा? तो ठानिए, पढ़ने का शुरुआत करिए। अगर आप तकलीफ में हैं, आप अमाउंट पे नहीं कर सकते हैं, तो इस चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट हम लोग Physics, Chemistry, जूलॉजी पढ़ा ही रहे हैं बच्चा, है ना। और अगर आपको कहीं पे भी आप पढ़ रहे हो, आपने एक बहुत बड़ा अमाउंट पे करा है, तो बच्चा इन जस्ट सिक्स थाउजेंड और सेवन थाउजेंड आप अपना सपना पूरा कर सकते हो। ये मेरी गारंटी है, दस सालों से पढ़ा रहा हूँ। You can join my batch which is available on class twenty four app. S S P twenty coupon code do not forget to apply. And जो मैंने आपको नंबर दिखाया उस नंबर पर आप कॉल करके भी आप मेरे कोर्सेज का इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। एंड प्लीज़ जब आप कॉल करना तो बोलना SSP बाबा ने कहा है कि कूपन कोड लगाने के लिए, ठीक है। इसके अलावा अगर आपको neet की प्रिपरेशन में कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है मेरे प्यारे बच्चों, तो प्लीज़ कमेंट करो। <laughs> मेरी अगली वीडियो जो है मैं बहुत रिसर्च करके बनाता हूँ, बिकॉज पढ़ाने वाली वीडियोस चैनल पर आप ज़्यादा देखते हैं, ठीक है। तो आपको कोई भी तकलीफ सता रही है ना, कुछ भी प्रॉब्लम है, आप मुझसे पर्सनली भी बात करना चाहते हो आपको लग रहा है कि यार काश sachin sir से मैं थोड़ा सा बात कर सकूं, तो आपको मैं बोल रहा हूँ sachin sir physics at the rate Gmail dot com पर आप अपनी प्रॉब्लम लिख दीजिए, मेरी टीम पहुँचेगी आप तक। मेरी टीम बहुत बड़ी नहीं है, बहुत प्यारी सी छोटी सी टीम है बच्चा, बट हम ज़रूर पहुँचेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक खुश रहें, मुस्कुराते रहें, मुस्कुराहट के साथ फिजिक्स पढ़ते रहें। Do whatever you want to do man, but don't trouble your mom and don't forget to join my batch. Thank you so much बच्चा।